दोस्तो हवाई जहाज का विसकार दो अमेर्की अवियेटर राइट बंदों ने वर्स 1903 में किया था और आस्मान के उचाईयों को छुआ था हाला कि कुछ लोग का या भी कहना है कि राइट बंदों से 8 साल पहले यानि साल 1895 में मुंबई के रहने वाले स्यूकर बापुजी तलपडे ने यहा करनामा किया था लेकिन उनकी उपलब्दी इतिहास के पन्नों में कहीं गुम हो गई तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हवाई जहाज से जुड़े कुछ रोचक तत्यों के बारे में तो वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जूर कीजिए हर दिन लगबक दो लाख विमान पूरी दुनिया में उडान भरते हैं लेकिन अभी तक सिर्फ 5% अबाद ही हवाई जहाज में बैठ पाई है ताकि अगर उन में से एक विमार हो जाए तो दूसरा विमान को समाल सके जहाज में इमर्जेंसी के समय आपको जो आक्सीजन मास्क दिया जाता है उसकी मदद से आप सिर्फ 15 मिट तक जिन्दा रह सकते हैं नमबर 5 हर पाँच में से एक विक्ति को उन्ने से डर लगता है और इसे एवियोफोबिय कहा जाता है नमबर 6 हवाई जहाज में पारा ले जाना सक्त मना है क्योंकि जहाज एल्मूनियम का बना होता है और पारा एल्मूनियम को नश्ट कर देता है हवाई यात्रा के दोरान लोग अधिक गैस छोड़ते हैं इसलिए जहाजों में गंध को कम करने के लिए चारकोल फिल्टर का इस्तमाल किया जाता है अब तक 80% हवाई दुर्गटने टेक अफ के 3 मिनिट के भीतर या लेंडिंग के अंतिम 8 मिनिट के भीतर हुई है सबसे बड़ा विमान हाथसा 1977 में उलान भदने के दोरान हुआ था जिसमें करीब 500 लोग की मोथ हुई थी जायतर हवाई जाज सफेद रंग के होते हैं ऐसा इसलिए क्योंकि सफेद रंग के काड़ विमान में दरारे तेल का रिशाओ आदि दोस्स असानी से दिखाई देते हैं साथ ही सफेद रंग गर्मी को परवर्तित करता है इसलिए विमान 30 से अरफिट के उजाई पर भी ठंडा रहता है हवाई जाज को इस तरह से डिजाइन के रहता है कि उस पर अस्मानी बिजली का कोई बुरा असर ना हो 1963 के बाद बिजली गिरने से कोई विमान दुरगटना नहीं हुई और यह सब इंजिनरिंग का कमाल है विमान के टायर 200 से 250 लेंडिंग के बाद बदले जाते हैं एक कार की तरह एक हवाई जाज के टायरे को बदलने के लिए भी जैक का इस्तमाल किया जाता है यातरा के दुरान हमेशा विमान के पिछले हिस्से में बैठना चाहिए क्योंकि हाथ से के दुरान पीछे बैठे यातरियों के बचने के संभावना 40 फिस्दी जादा होती है ब्लेक बाक्स को भी पीछे की तरफ ही रखा जाता है हवाई जाज में सोचाले के दरवाजे भले ही अंदर से बंध हो लेकिन उन्हें बाहर से भी खोला जा सकता है ऐसला इसलिए तकी इमर्जेंसी में लोगों को जल्दी बाहर निकाला जा सके कभी-कभी इमर्जेंसी लेडिंग के दोरान विमान के वजन को कम करने के लिए उसके फ्यूल को हाउ में गिरा दिया जाता है जो जमीन पर गिरने से पहले ही वास्पित हो जाते हैं 15. हवाईजाज में फ्यूल की रूप में पेट्रोल या डिजल का उपियोग नहीं होता, बलकि जेटी इंधन का उपियोग होता है, जो जल्दी से आग नहीं पकड़ता.